दोस्तों, dji जो अभी तक एक्शन कैमरास और ड्रोन्स ही बना रहा था, उसने पहली बार मार्केट में अपने दो पावर स्टेशंस power 1000 और power 500 को लॉन्च किया है। फ्यू वाइटल इनोवेशंस इनकॉर्पोरेट करके dji ने अपने इन पावर स्टेशंस में बढ़िया फीचर्स ऐड कर दिए हैं। तो आज मैं आपके लिए DJI power 1000 का इन डेप्थ रिव्यू लेकर आई हूँ। वैसे तो इस पावर स्टेशन को हर घर में एक बैकअप पावर सोल्यूशन की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन कंटेंट क्रिएटर्स और कैंपर्स के लिए ये एक नेसेसिटी बन चुका है। इसको लेने के बाद चाहे वो जंगल हो या फिर दूर दराज इलाके, आप हर जगह अपने सभी अप्लायंसेस को इसके थ्रू यूज कर सकते हैं या फिर चार्ज भी कर सकते हैं। बॉक्स के अंदर पावर स्टेशन के साथ एक पावर कॉर्ड और कुछ यूजर मैनुअल्स रखी मिलती हैं। इसका साइज 17.6 इंचेस इंटू 8.86 इंचेस इंटू 9.06 इंचेस है और वेट 13 केजी है। कंस्ट्रक्शन की बात की जाए तो ये पावर स्टेशन स्टर्डीली बिल्ट होने के साथ साथ हाईली प्रीमियम भी है। इसको देखकर dji के ड्रोन्स की ही याद आती है क्योंकि इस पे वही फिनिश दी गई है जो इनके ड्रोन्स पे होती है। ये पावर स्टेशन dji ने मुझे रिव्यू के लिए भेजा है। इसमें एसी आउटलेट सॉकेट्स की जगह ये होल्स दिए गए हैं। शायद गलती से कंपनी ने इंडियन कंपैटिबल सॉकेट्स की जगह ये वाला यूनिट भेज दिया है जिसकी कंपैटिबिलिटी किसी और कंट्री के प्लग से है। मुझे बहुत टाइम लगा इसके लिए इंडिया कंपैटिबल सॉकेट्स को ढूंढने में। हालांकि इससे कंपैटिबल सॉकेट्स मुझे मिल गए, लेकिन इन सॉकेट्स को लगाने के बाद ये टेढ़े दिखते हैं, जो थोड़ा सा वियर्ड लगता है, लेकिन यूजिबिलिटी के हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। स्टार्ट करने के लिए इस बटन को लॉन्ग प्रेस करना पड़ता है। ये वही फैमिलियर म्यूजिक है जो dji के ड्रोन्स के स्टार्ट होने पे भी सुनाई देती है और इसे स्विच ऑफ करने पे भी dji ड्रोन्स की ही टोन प्ले होती है। इस पावर स्टेशन का डिस्प्ले काफी ब्राइट है, जिससे आउटडोर में भी सब कुछ कंफर्टेबली विजिबल होता है। यहाँ आप बैटरी परसेंटेज और इनपुट आउटपुट वोल्टेज के अलावा ये भी मॉनिटर कर सकते हैं कि ये पावर स्टेशन आपके लगाए अप्लायंस को कितनी देर का पावर बैकअप दे सकता है। डिस्प्ले में पावर सेव करने के लिए स्लीप मोड भी दिया गया है और वापस डिस्प्ले देखने के लिए आपको बस इस स्टार्ट बटन को एक बार शॉर्ट प्रेस करना होता है। एक अच्छी बात इसमें यह है कि इसकी सारी पोर्ट्स फ्रंट में ही दी गई हैं, जिससे इसे यूज करना काफी कन्वीनियंट हो जाता है। इसके अलावा स्पेस सेव करने के लिए आप इसे वॉल से बिल्कुल सटा कर भी रख सकते हैं। इसमें 24 वॉट्स के ये दो एसी सॉकेट्स दिए गए हैं, टू टाइप सी पोर्ट्स हैं और two type A USB ports दी गई हैं। इसके अलावा ये इस पावर स्टेशन को चार्ज करने का पॉइंट है जिसपे ये कवर दिया गया है। इसका एक बहुत बढ़िया फीचर ये है कि अगर आप इसे जल्दी चार्ज करना चाहते हैं तो आप इस टॉगल को 1200 वॉट्स की तरफ करके इस पावर स्टेशन को बहुत फास्ट चार्ज कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मली आपको इसे 600 वॉट्स पे ही चार्ज करना है, इससे बैटरी ज़्यादा ड्यूरेबल रहेगी। अगर आप इस पावर स्टेशन को 1200 वॉट्स पे चार्ज करेंगे तो इसे 0% से फुली चार्ज होने में अराउंड 65 मिनट्स लगते हैं। ये DJI power 1000 दूसरे पावर स्टेशंस के मुकाबले ज़्यादा फास्ट चार्जिंग प्रोवाइड करता है, क्योंकि इस DJI power 1000 में USB type A port 24 watts power output के साथ आती है और USB type C port 140 watts की फास्ट चार्जिंग प्रोवाइड करती है। ये दो 400 वॉट्स की SDC ports हैं, जिनमें से एक SDC लाइट पोर्ट है। इन पोर्ट्स के थ्रू आप DJI Mavic Pro 3 drones को AC पावर पॉइंट के मुकाबले ज़्यादा फास्ट चार्ज कर सकते हैं। ये फीचर आपको किसी भी दूसरे पावर स्टेशन में नहीं मिलेगा। नॉर्मली AC पावर के थ्रू मैविक 3 ड्रोन्स 10% से 100% चार्ज होने में 49 मिनट्स लेता है, जबकि इस SDC पोर्ट के थ्रू उसे 32 मिनट्स में ही चार्ज किया जा सकता है। इससे आपको ड्रोन शूटिंग में बहुत आसानी हो जाती है, क्योंकि जब तक आपकी एक बैटरी ड्राई होगी दूसरी फुली चार्ज हो जाती है। ये SDC port solar charging भी सपोर्ट करती हैं। एक 400 वॉट्स के सोलर पैनल के थ्रू अगर चार्जिंग टाइम की बात की जाए तो रेगुलर AC पावर के मुकाबले सोलर पैनल के थ्रू चार्जिंग काफी स्लो होती है, लेकिन ये power station in dual SDC ports के थ्रू मैक्सिमम 800 वॉट्स की सोलर चार्जिंग प्रोवाइड कर सकता है, लेकिन उसके लिए आपके पास 400 400 वॉट्स की दो सोलर पैनल्स होनी चाहिए जो काफी कॉस्टली आती हैं। सोलर चार्जिंग का ऑप्शन तब बहुत काम में आता है जब आप किसी रिमोट एरिया में बहुत दिनों के लिए हों, जहां इसे चार्ज करने का कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। इस DJI power 1000 के साइड्स में हीट डिसिपेशन के लिए काफी बड़े वेंट्स दिए गए हैं। इसको कंफर्टेबली उठाने के लिए साइड्स में ये हैंडल्स भी हैं, जिससे इसको एक जगह से दूसरी जगह उठाकर रखना कन्वीनियंट हो जाता है। इसमें 1024 वॉट्स पर आवर कैपेसिटी की लिथियम आयन फॉस्फेट बैटरी दी गई है, जो इस इंडस्ट्री का लेटेस्ट स्टैंडर्ड है। इसका मैक्स कंटिन्यूअस आउटपुट 2200 वॉट्स है और पीक आउटपुट कैपेसिटी 4400 वॉट्स की है। इसमें लगी बैटरी की लाइफ 4000 साइकिल्स है। अगर आप इसे रोज 0% से 100% तक चार्ज करेंगे तब भी इसकी बैटरी 10 इयर्स से ऊपर चल जाएगी। उसके बाद भी ये अपनी 70% कैपेसिटी पे काम करेगा। जहां तक एक्स्ट्रा एक्सेसरीज की बात है तो DJI ने इस पावर स्टेशन के लिए ये बैग डिजाइन किया है, जिसे आपको अलग से खरीदना पड़ता है। ये बैग वाटरप्रूफ है, जिसकी खास बात ये है कि आप इस कवर को बिना हटाए भी इस पावर स्टेशन को आराम से यूज कर सकते हैं। इस बैग की क्वालिटी प्रीमियम है। And to tell you the truth, this is the best thought over cover design that I have come across. Use करते समय साइड्स में दिए गए वेंट्स के ऊपर के फ्लैप्स को आप अनजिप करके नीचे दी गई इस नेट पॉकेट में फोल्ड इन कर सकते हैं। आगे की ओर इस तरह का जिपर दिया गया है, जिसे खोलकर आप अप्लायंसेस और चार्जिंग के लिए डिवाइसेस इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। पानी बरसते में भी ये फ्लैप एक तरह से ऑनिंग या फिर कैनपी की तरह काम करेगा। पीछे की साइड ये पॉकेट दी गई है, जिसमें आप पावर केबल और दूसरी एक्सेसरीज को रख सकते हैं। इसको कंफर्टेबली कैरी करने के लिए ये फोम इन्फ्यूज स्ट्रैप दिया गया है, जिससे इसे कैरी करना बहुत ही आसान हो जाता है। ये एक कार चार्जिंग केबल है, इसे भी आप अलग से खरीद सकते हैं। इसके थ्रू आप चलती कार में इस पावर स्टेशन को चार्ज कर सकते हैं। कैंपिंग सेटअप के लिए ये पावर स्टेशन एक बहुत ही एसेंशियल डिवाइस है। आप इसे पिकनिक्स या फिर कार कैंपिंग में अपने साथ ले जाकर ड्रोन बैटरीज, कैमरा बैटरीज और फोन्स को चार्ज करने के अलावा इस पे खाना भी बना सकते हैं। ये 800 वॉट्स का फ्रायर है, जिसमें मैं ये मैगी बना रही हूँ। 10-12 मिनट्स मैगी बनने के बाद भी 85% बैटरी इसमें रिमेनिंग है। आप इस पावर स्टेशन से एक साथ कई अप्लायंसेज और डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं। 66% बैटरी पे ये DJI का पावर स्टेशन एक अवन को 25 मिनट्स तक चला सकता है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये power station super silently operate होता है, जिससे कोई डिस्टर्बेंस नहीं होने पाता है। घर के लिए ये एक बहुत बढ़िया पावर सोल्यूशन है। अगर आप अपार्टमेंट में रह रहे हैं तो आप इससे कार वॉशर को पावर प्रोवाइड कर सकते हैं। पावर कट होने पे इसके थ्रू पानी की मोटर से लेकर आप ऑलमोस्ट सारे अप्लायंसेस चला सकते हैं। इसको लेने के बाद आपका कोई भी पावर रिलेटेड वर्क कभी भी नहीं रुकेगा। कन्वीनियंस और यूजेबिलिटी में ये पावर स्टेशन बहुत बढ़िया है, लेकिन अगर DJI फ्यूचर में इसमें थोड़े से चेंजेस इनकॉर्पोरेट कर ले तो ये पावर स्टेशन आउटस्टैंडिंग हो जाएगा। इसके फ्रंट में काफ़ी सारा स्पेस दिया गया है। कंपनी को चाहिए कि इसमें थोड़ी और एसी पावर पॉइंट्स इनकॉर्पोरेट कर दे, जिससे इसमें एक साथ दो से ज़्यादा अप्लायंसेस को कनेक्ट किया जा सके। DJI को इस पावर स्टेशन के लिए एक ऐप भी रिलीज करनी चाहिए, जिससे इसे रिमोटली मॉनिटर और ऑपरेट किया जा सके। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and stay safe.